आप सबको मेरा नमस्कार, मैं हूं आपकी ज्योति अरोड़ा। सावन के इस पावन महीने में शिव भक्तों के उल्लास देखते ही बनता है। आप लोग लीन हैं शिव भक्ति में, अलग-अलग तरीके से शिव को प्रसन्न करने में लगे हैं सब लोग। वैसे ही जैसे कि कहते हैं ना कि वर, वर की प्राप्ति के लिए लड़कियों को इंतज़ार होता है सावन के महीने का, वैसे ही ये पूरा का पूरा जो महीना है ये एक पर्व समान माना जाता है हर शिव भक्त के लिए। कावड़ियों की सेवा करना ये भी शुभ माना गया है, शिव को जल अर्पित करना ये भी शुभ माना गया है। तो पूरे इस महीने में, सावन के महीने में जो त्यौहार पड़ रहे हैं उनकी जानकारी होना काफ़ी अच्छा रहेगा आप सबके लिए, और उसी के हिसाब से आप अपनी आराधना करें तो शिव जी की कृपा आप पर और भी बेहतर तरीके से बरसेगी, शिव जी की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी। तो चलिए मैं आपको आज इस प्रोग्राम में बताने जा रही हूँ कि सावन के इस महीने में जो पर्व आ रहे हैं वो कौन-कौन सी तिथि को पड़ रहे हैं। इससे पहले मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी, सावन के महीने की शुरुआत अभी हुई है इस 28 जुलाई से, लेकिन कई ऐसे प्रदेश हैं जहां पर नेपाल हो गया, जैसे कि उत्तरांचल के कई ज़िलों में, कहीं बिहार की कई जगहों में संक्रांति से इस पर्व की शुरुआत को माना गया है। तो वो लोग कह रहे हैं कि 16 जुलाई से ही उन्होंने सावन की शुरुआत को गिनना शुरू किया था, तो उस हिसाब से एक सोमवार ऑलरेडी जा चुका है जो संक्रांति से गणना करते हैं। लेकिन हमारे पंचांग के अनुसार पूर्णमासी से ही सावन के महीने की शुरुआत मानी गई है, यानी कि 28 जुलाई से सावन के महीने की शुरुआत हुई है और 26 अगस्त तक रहेगी ये सावन का महीना, और आप तब तक आप शिव भक्ति करते रहिए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और देखिए संकष्टी व्रत का भी कहते हैं कि ये जो पूरा महीना है, 5 सोमवार उनके लिए जो जो संक्रांति से मानते हैं कि सावन की शुरुआत हुई है तो 5 सोमवार पड़ते हैं। और जो लोग इन 5 सोमवारों में जो 16 जुलाई से के बाद से शुरू होता है, अगर शिव की आराधना करते हैं, मनपसंद योग्य की प्राप्ति के चांसेस बनते हैं, खास करके लड़कियों के लिए। तो मैं कहूँगी कि खास करके लड़कियों के लिए ये सावन के महीने में शिव की कृपा बरसने का बहुत ही सुनहरा योग है, क्योंकि संकष्टी व्रत की इस इस महीने बहुत ज़्यादा महत्व है, ये बात है। चलिए अब मैं बात करती हूँ कि कौन-कौन से त्यौहार पड़ रहे हैं इस सावन के महीने में। तो पहली बात है कि 30 जुलाई को पहला सोमवार है और पहला सोमवार सबसे बड़ा व्रत रखा जाता है। इस सोमवार को शिव जी की पूजा करनी चाहिए, पूरा जल अर्पित करना चाहिए और हो सके तो अगर संभव हो सके तो रुद्र अभिषेक का आयोजन कर लेना तो अति शुभ होगा। और इसके अलावा 31 जुलाई को संकष्टी गणेश चतुर्थी का व्रत रखना चाहिए और ये व्रत और भी आवश्यक है उन लोगों के लिए जो संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं, और अपने पुत्र के लिए व्रत रखना बहुत ही लाभदायक है। और पुत्र के लिए दीर्घायु के लिए, उसकी उन्नति के लिए और अपने अपने जैसे कहते हैं मातृत्व की रक्षा के लिए ये व्रत रखना बहुत ही लाभकारी है। माँ के लिए व्रत रखना बहुत ही शुभ होगा।
अब मैं बात करती हूँ छः अगस्त को पड़ेगा दूसरा सावन का सोमवार, यानी कि इस दिन भी रखिए शिव जी का व्रत और इस सोमवार के व्रत का और भी लाभ मिलेगा आपको अगर आप 8 अगस्त को कामदा एकादशी का व्रत साथ में रख पाएँ तो ये काफ़ी शुभ रहेगा। एकादशी पड़ रही है 8 अगस्त को, इसे कहते हैं कामदा एकादशी। अब 9 अगस्त को पड़ेगा प्रदोष व्रत। प्रदोष का व्रत भी रखना कई लोग बहुत रखते हैं, कई लोग जो कि बहुत ही ज़्यादा पंचांग को फॉलो करते हैं। हमारे सनातन धर्म में डीपली जाकर प्रदोष व्रत रखना कहते हैं कि किसी भी तरह के जो पाप आप इस संसारिक होकर करते हैं उससे आपको मुक्ति मिलती है अगर आप प्रदोष व्रत का पालन करते हैं। 11 अगस्त यानी कि 11 अगस्त को पड़ेगा हरियाली अमावस्या या शनैश्चरी अमावस्या का दिन, और इस दिन जितना हो सके शिव आराधना में लीन होकर शिव जी के मंत्रों का जाप करें। आप मंत्र जो जप सकते हैं वो शिव जी का बीज मंत्र ओम नमः शिवाय 108 एक माला, कम से कम एक माला का जाप करें। आप हो सके तो मल्टीपल में इस माला को चूज़ कर सकते हैं कि 11 माला करना है, 51 माला, 21 माला, जितना भी आप श्रद्धापूर्वक कर पाएँ, सामर्थ्य के अनुसार कर पाएँ, पूर्ण भक्ति भाव से आप इस मंत्र का जाप करें। इस दिन भगवान शिव का जो महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना भी काफ़ी अच्छा माना गया है। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टि वर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्यो मोक्षी मामृतात्। ये है महामृत्युंजय मंत्र, जिसे कहते हैं कि अति लाभकारी और अति, जिसे बोलते हैं बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मंत्र है। अगर कोई मृत्यु तुल्य कष्ट में हो तो भी इस मंत्र का जाप करने से उसको छुटकारा मिलता है उस मृत्यु तुल्य कष्ट में। लेकिन अगर कोई ऐसी स्थिति में हो कि उसका जीवन अब मतलब पास कर रहा है कोई, तो इस मंत्र का जाप करने से कष्ट कम हो जाते हैं, करते हैं। तो अगर आप की स्वास्थ्य ठीक नहीं रह रहा तो इस सावन के महीने में इस दिन से आप शुरुआत कर सकते हैं। महामृत्युंजय का जाप कराएं, एक हज़ार पच्चीस, एक लाख पच्चीस हज़ार मंत्रों का जाप कराएं और उसके बाद जो है आप अपने घर में आयोजन करें एक हवन का। ये काफ़ी अच्छा रहेगा, मेरिट काफ़ी ज़्यादा मल्टीप्लाई होते हैं अगर इस समय शुरुआत की जाए इस अमावस्या के दिन। चलिए अगला है 15 अगस्त को पड़ेगा नाग पंचमी का दिन। इस दिन नाग नागिन के जोड़े को शिव जी को अर्पित करना, तांबे के नाग नागिन के जोड़े को अर्पित करना और नाग को कहते हैं कि दूध अर्पित करना काफ़ी शुभ माना गया है। नाग पंचमी वाले दिन पूरी भक्ति भाव से शिव की आराधना करें और उनकी कृपा के पात्र बने। और 20 अगस्त को पड़ेगा चौथा सोमवार का व्रत। तो चौथा सोमवार का व्रत आप बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको शिव जी का व्रत रखना है, उन्हें जल अर्पित करना है और उनको दूध भी अर्पित करें। इस दिन भी रुद्राभिषेक का आयोजन करना अति शुभ होगा। और आप देखिए, अगर आपको सोमवार के दिन रुद्राभिषेक करने को नहीं भी मिलता तो सावन के किसी भी दिन, सावन के महीने में किसी भी दिन आप रुद्राभिषेक का आयोजन करें, बहुत ही शुभ होगा ये। वैसे मैं एक बात और बता दूँ, जो लोग महामृत्युंजय का मंत्र का जाप करवा रहे हैं, महामृत्युंजय की पूजा करवा रहे हैं, उनको ये जो रुद्राभिषेक करने का अवसर रोज मिलता है, क्योंकि उससे पहले शिव पूजन होता है और उसके बाद महा महामृत्युंजय के जाप होने से पहले आप रुद्राभिषेक करते हैं। तो अगर आप सात दिन का पूजा का आपका आयोजन है तो पूरे सात दिन आपको मौका मिलता है रुद्राभिषेक करने का, जो कि जिसे बोलते हैं कि शिव जी की कृपा से ही ये प्राप्त होता है। मैं भी प्लान कर रही हूँ कि मैं भी रुद्राभिषेक करूँगी, आप भी कीजिएगा। अच्छा, बात करते हैं अगले त्यौहार की, तो तेईस तारीख को, तेईस अगस्त को भी प्रदोष व्रत पड़ रहा है। तो जो अगर आपका पहला नौ अगस्त का मिस हो गया है तो आप तेईस अगस्त को प्रदोष व्रत रख सकते हैं। छब्बीस अगस्त को रक्षाबंधन का त्यौहार है, भाइयों और बहनों का, जिसे बोलते हैं प्रेम के बंधन का त्यौहार है। इस दिन भाई अपनी अपनी बहन से को से आशीर्वाद लेगा लंबी आयु का और उसको देगा सुख शांति का आशीर्वाद। जो कहते हैं भाई बहन के रिश्ते में जो भी दूरियां अगर गलती से आ भी जाती हैं तो इस दिन मुस्कुराहट में बदल जाती है और रिश्ता और मजबूत हो जाता है। तो रक्षाबंधन का त्यौहार पड़ रहा है सावन के दिन, सावन के आखिरी दिन छब्बीस अगस्त को, और उस दिन स्नान दान की पूर्णिमा भी है। तो आप उस दिन आप स्नान करें और उस दिन दान दक्षिणा करना काफ़ी शुभ होता है। तो ये सब बातें थी सावन के महीने से जुड़े पर्वों को लेकर। इस दिन कुछ चीज़ों का ध्यान रखिए। देखिए, जहां मैंने आपको बताया कैसे शिव जी की पूजा करें, किस दिन आप क्या करें, ये सब तो मैंने आपको बताया, लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान रखिए कि जब आप शिव जी का अभिषेक करें या शिव जी को कुछ भी आप अर्पित करें तो आप हल्दी ना चढ़ाएं। हल्दी चढ़ाना अच्छा नहीं माना जाता। सोमवार का अगर आप व्रत रख रहे हैं, सावन के सोमवार का व्रत कर रहे हैं, तो दूध का सेवन ना करें, क्योंकि दूध शिव जी को अर्पित किया जाता है। साथ ही साथ आप जब भी चावल चढ़ाएं तो पूरे दाना चावल चढ़ाएं, आप ब्रोकन ग्रेन्स बिल्कुल मत चढ़ाएं। इन छोटी-छोटी बातों का आप ध्यान करते हैं तो शिव जी की असीम कृपा के पात्र आप बनते हैं। वहीं मैं ये भी कहना चाहूँगी, शिव है भोले भंडारी, भक्ति भाव से अगर आप एक बेलपत्र चढ़ा देते हैं तो तीन लोक के पाप, तीन आपके जन्मों के पापों से आपको मुक्ति मिलती है। आप बेलपत्र चढ़ाना ना भूलें। रोज आप शिव जी को जल अर्पित करके एक बेलपत्र अवश्य चढ़ाएं, क्योंकि उन्हें बहुत प्रिय है। शिव जी को रुद्राक्ष बहुत प्रिय है। इसलिए अगर आप जाप करने बैठते हैं तो कोशिश कीजिए कि आप रुद्राक्ष की माला को प्रयोग में ला रहे हैं ओम नमः शिवाय का जाप करने के लिए। और शिव जी के सभी मंत्रों का जाप करते रहना अच्छा होगा। कहते हैं कि जो शिव भक्ति में लीन है उसकी सेवा करने से भी शिव की कृपा बनी रहती है। तो अगर आप कावड़ियों की सेवा करते हैं भक्ति भाव से, बिना किसी द्वेष के और बिल्कुल सेल्फलेस होके, तो शिव जी की कृपा आप पर बनती है। कावड़ियों को रास्ता दें और उनके लिए भोजन पान की व्यवस्था करें। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो शिव जी की कृपा आपको और भी ज़्यादा मिलेगी। वैसे भी एक कंपैशन हार्ट आपका ओपन होता है तो शिव जी को करुणा के देवता भी बोला गया है। अवलोकितेश्वर उनके ही अवतार हैं जो करुणा के देव हैं। तो शिव जी की कृपा पाते रहें और इस पावन पर्व को मनाते रहें। आप सबको मेरी तरफ से नमस्कार।